SoniapathshalaGyan चैनल में आपका स्वागत है। आज हम करने वाले हैं कक्षा पाँचवीं विषय hindi का पाठ तीसरा आत्मविश्वास। सबसे पहले हम पाठ को अच्छे से पढ़ेंगे, फिर उसका अभ्यास करेंगे। तो चलो हम पाठ को शुरू करते हैं। आत्मविश्वास। एक बार किसी स्कूल का वार्षिक परीक्षा परिणाम घोषित किया गया। स्कूल के प्रिंसिपल ने पास विद्यार्थियों के नाम बोले और उन्हें पास होने की बधाई दी। एक विद्यार्थी प्रिंसिपल द्वारा बोले गए परिणाम से नाखुश था, क्योंकि उसका नाम नहीं बोला गया था। उसने तुरंत खड़े होकर प्रिंसिपल से निवेदन किया। उसने कहा, सर, मेरा नाम नहीं बोला गया। प्रिंसिपल ने कहा कि जिसका नाम नहीं बोला गया वे फेल हैं, किंतु वह बालक आत्मविश्वासी था। जब उसने कहा कि ऐसा नहीं हो सकता तो प्रिंसिपल ने उसे पाँच रुपये जुर्माना लगा दिया। उसके बार बार कहने पर प्रिंसिपल ने जुर्माना बढ़ाकर दस रुपये कर दिया, किंतु वह बालक अपनी बात पर अड़िग रहा, मतलब अड़ा रहा। इतने में स्कूल के क्लर्क ने प्रिंसिपल के पास आकर कहा, सर क्षमा करें, आपको जो पास विद्यार्थियों की सूची दी गई थी उसमें एक विद्यार्थी का नाम टाइप होने से रह गया था। कृपया आप पास विद्यार्थियों की सूची में एक विद्यार्थी का नाम और जोड़ लें। यह वही विद्यार्थी था जो प्रिंसिपल से अपने पास होने का दावा कर रहा था, अपितु उसके अंक भी कक्षा में सबसे अधिक थे। बच्चों, यह बालक कोई और नहीं था बल्कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, जो भारत के पहले राष्ट्रपति बने। अच्छा बच्चों, अब हम इस पाठ का अभ्यास करेंगे। शब्दार्थ: आत्मविश्वास, अपने ऊपर भरोसा होना। वार्षिक, प्रतिवर्ष होने वाला या सालाना। घोषित, ऐलान। प्रिंसिपल, बच्चों प्रिंसिपल कौन होता है? सीनियर सेकेंडरी स्कूल का मुखी। अडिंग, ना डरने वाला। क्षमा, माफ़ी। अब हम इस पाठ के प्रश्न उत्तर करेंगे। प्रश्न पहला, वार्षिक परिणाम सुनकर एक विद्यार्थी खुश क्यों नहीं था? उत्तर, क्योंकि पास विद्यार्थियों में उसका नाम नहीं बोला गया था। प्रश्न, उस विद्यार्थी ने प्रिंसिपल से क्या कहा? उत्तर, उसने कहा, सर मेरा नाम नहीं बोला गया। प्रश्न तीसरा, प्रिंसिपल को अपनी गलती का अनुभव कब हुआ? उत्तर, जब क्लर्क ने प्रिंसिपल को पास विद्यार्थियों की सूची में एक और विद्यार्थी का नाम जोड़ने को कहा। प्रश्न, जिसका नाम पास विद्यार्थियों में नहीं बोला गया उस बालक का क्या नाम था? उत्तर, उस बालक का नाम डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद था। प्रश्न पांचवा, बड़ा होकर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद किस प्रकार प्रसिद्ध हुए?
उत्तर, बड़ा होकर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में प्रसिद्ध हुए। वाक्य बनाओ। आत्मविश्वास। बालक के आत्मविश्वास से प्रिंसिपल खुश हुआ। हमारा अगला वाक्य है जुर्माना। प्रिंसिपल ने बालक को पाँच रुपये जुर्माना लगाया। सूची। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का पास विद्यार्थियों की सूची में नाम नहीं था। राष्ट्रपति। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के पहले राष्ट्रपति बने। नाखुश। प्रिंसिपल द्वारा बोले गए परिणाम से बालक नाखुश था। कृपया, कृपया मेरी मदद कीजिए। निवेदन। उसने प्रिंसिपल सर से निवेदन किया। तुरंत। मेरे पुकारते ही मोहन तुरंत घर पहुंच गया। इस तरह की और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।